नमस्कार व्योर्स मैं पूजा कुलर सीमरन बुटीक पर एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ आज का जी जो हमारा वीडियो का थीम रहेगा वो रहेगा समर कलेक्शन जिसमें हमने कवर किये हैं इसमें और वह भी हमने किया है सारे के सारे आटिकल को ऑनसे सारे काफी पैलेट्स रहेंगे टूथाउजन फिटी रूपीस के राम टेक्स के लोगों के आटिकल रहेंगे ईवन दो और साथी साथ जाते जाते वीडियो में अब्रूप दा वीडियो हम लेके आरे हैं आप में जिसके साथ रहेंगे कोटा डोरिया के एंब्रॉइड दुपट्टा तो स्टे ट्यून्ट आज आई प्रॉस मैं फिंगर्स मुझे बहुत पसंद है आज वाली जो सारी की सारी कलेक्शन है तो होप करती हूं आपको भी वह सारी कलेक्शन अच्छी लगेगी करते हैं वीडिय साची की हुई है इसमें इंब्रॉइडरी विद इनर ये आटिकल आया था गाइस यह जोर्जेट का आटिकल है आप चेक कर सकते हो यह दिखिए हैविशन टून की बॉटम विद इनर थी इसमें साथ में था शिफॉन का दुपट्टा मैंने इसमें सब्वे साची काइंड इसमें लगाई है ब्लाउस टाइप लाइनिंग आपको फुल लाइनिंग इसमें प्रोवाइड होएगे कि आपने इसको कैसे रेडी करवाना है 1750 यह कॉस्ट करता है और फोर शेट पैलेट है मरून वाटल बीन नेवी ब्लू एंड एक और शाय ब्लैक था तो मुझे जो फर्स्ट आर्टिकल है जी उसकी आनी है यह लूप यह देखिए आप पहले तो 5 मिटर्स का औल टोगेधर कट मिलेगा गाईज टू थाउजन्ट फिप्टी रूपीज करना है यह कॉस्ट आर्ट देख लिजिए आप नो नीड ओफ लाइनिंग वेरी सॉफ्ट कॉटन इवन और यह आगे जी हमारी नेक पट्टी पोटली पटन के साथ धेरा पूरा हाइलाइटीड है हमारे वर्क के साथ जो है हमारा फुल कारी का वर्क और ऐसा ही वर्क दिया है फुल स्लीज में कवर करेगा हमारे जो कफ को यह आगे कफ समारे स्लीज के और इसके साथ आपको एक और चीज मिल रही है वो है जी इसकी बॉटम पे भी वर्क आएगा यह है हमारी बॉटम का वर्क जैसे दिखाया है फोटो श चिनौन का दुपट्टा, फुल विट्थ हैंड लंग का, फोर साइट, डबल पट्टी और जिगजग लेस के साथ, यह आप चक कर सकते हो इसकी विट्थ कितनी है, स्काई ब्लू से शेड का फॉर्स आर्टिकल है, देख लीजिए, और आज ऐसे ही जैसे आप भी शॉक्ड हो पर और फिर आगया हमारा यह वर्क बॉट्टम के ऊपर, यह फोटो शूट जैसे, और इसका भी आगया दुपट्टा हमारा चिनौन का, फुल विट्थ हैंड लंग का कुछ आसा, फिर आएगा जी इसी में शेड लेमन, जो फोटो शूट में नजर आ रहा है, आपको इसे बढ़कर एक हैं, वैसे ही आगया हमारा वर्क, अब मैं दुबारा दुबारा बॉटम का नहीं दिखाऊंगी वर्क, वर्क सभी में ही होएगा बॉटम के ऊपर, आज मैंशन, तो यह आएगी इसके बीच, नौन केल का दुपट्टा, फोर साइड पट्टी और लेस के साथ, दुपट्टा कुछ ऐसा, यह देखिए, अब आते हैं जी, नेक्स्ट आर्टिकल पे, यह आगये जी, अब हमारे ब्रैंडीड आर्टिकल, जो मैंने अभी आपको बताए थे, टू थाउजन फिप्टी रुपीज करने है, कॉस्ट यह देखिए, पहले की लुक, पहल कॉर्णर ऑफ दा शर्ट, घेरा के एक कॉर्णर पे यह मोटिव आ गए, यह देखिए, आप सारा वर्क है, हैंड वर्क, मोती दिया है, सारा ऐसा कुछ वर्क आ गया इसमें, और इसके साथ आपका, यह आप देखिए गाई, यह राम टेक्स के लोगों का आर्टिकल है, रा आपकी बॉटम की मूरी पे ऐसे वर्क आ जाएगा, और इसके साथ दुपटा रहेगा, बड़ा ही सुन्दर, सौफ्ट कोटा चेक्स में दुपटा है, फोर साइट पे आएगी हमारी फ्रिलिंग, यह देखिए, फ्रिलिंग को एज़स्ट किया है पट्टी के साथ, यह दे आ गया जी हमारा शेड स्काइबलू, अब शेड आ जाएगा लेमन, यह देखिए, लेमन की लुक, सेम वैसे डिस्क्रिप्शन है, शर्ट का वर्क आ गया, और यह आ गया इसका भी दुपटा, यह आप चेक कर लीजिए, कुछ ऐसा है, एक साइट पे इबन वर्क है, एक सा लोगो, राम टेक्स का लोगो आ गया, सेम वर्क आ गया, हमारा ओलीव ग्रीन शेड है, सूट का, साथ में आ गया हमारा वैसे ही बॉटम क्रीम शेड में, और इसके साथ जो दुपटा रहेगा, वो रहेगा, सौफ नेट में, एम्ब्रॉइड दुपटा, यह देखिए, य पीस ही में आ जाएगा, जी शेड पीच, पीच की आ गई ऐसी ही लुक, यह देखिए अब, सेम वैसी ही लुक इसकी भी है, पीस की, और इसके साथ आ गया, पीच ही दुपटा, यह देखिए, सौफ नेट में, एम्ब्रॉइड दुपटा, अब आते हैं जी, हम नेक्स्ट आटिकल पे, यह भी है, जी, राम टेक्स के लोगों के आटिकल, 2050 ही करेगा, यह भी कॉस्ट, यह देख लीजिए, फाइम मीटर का आपको, और तुगेदर कट मिलेगा, इस पीस का, पहले देखिए, इसकी लुक, पूरा जो नेक है, नेक पे, साइड पे आ रहा है, डाइगनल वर्क आ गया, घेरा के उपर, फिर घेरा है, जी, पूरा हाइलाइटेड, यह देखिए, पूरे घेरा पे, थ्रेड वर्क है, यहां से आपकी स्केलपिंग हो जाएगी, वर्क की, और इसके साथ, आपको मिल रहा है, सौफ्ट कोटा चेक्स में, अम्ब्रॉइड ही दुपट्टा, फुल विडखेंड लंद का, यह देखिए, जो हमारी धाइडाइमिटर की लेंथ है, उसमें आगया, स्केलपिंग के साथ, ठ्रेड वर्क और हमारे पल्लों पे आगी, स्केलपिंग, बिट्वीन जो बूटिया नजर आ रही है, आपको वो है, सारा वर्क यह देखिए, पूरा ओवर्ल यह आपका, सेमी फॉर्मल या फिर हलके फुलके फंक्शन पे पहनने के लिए, हो जाता है, एटायर रेडी, यह था जी हमारा स्काइब्लू शेड, इसी में शेड आजाएगा, ग्रेप ग्रिन, यह देखिए, यह आजाएगी हमारे ग्रेप इसके साथ जो हमने थ्रेड यूज किया है, वो है ग्रे, लेवेंडर ग्रे साशेड, तो इसको बड़ी अच्छी लुक दे रहा है, आप देखिए, पूरा घेरा हाइलाइटीड हो गया, वैसे ही आएगा वर्क हमारे दुपट्टा में, सॉफ्ट कोटा चक्स का जो दुप कुछ ऐसा, धाई मिटर का पूरा कट रहेगा जी दुपट्टा का, अब आएगा जी नेक्स्ट इसमें ये न गाइस छोटा छोटा प्रिंटिंग है, नर्सरी प्रिंट्स में लिया इसको पीस को, तो ओवराल ये 5 मिटर के कट में पूरे में ही प्रिंटिंग रहेगी, सेम डिस्क्रिप्शन रहेगी इस पीस की भी, आप चेक कर लिजे, पिंक शेड आ गया, और इसके साथ भी जो दुपट्टा रहेगा, वो रहेगा कुछ ऐसा, सौफ्ट कोटा चेक्स में, अब आएगा जी इसी में शेड ग्रे ग्रे के साथ लिया है, रस्ट और अलमंट शेड को, ये देखिए, पूरा घेरा आ गया, और ये आ गया इसका दुपट्टा, लाइट और का फ्यूचन है, बड़ा ही सुन्दर ये इफेक्ट दे रहा है, दुपट्टे में भी, अब ये हो गए जी आर्टिकल कंप्लीट, अब मैंने जैसे इंट्रो में आपको बताया था, टू, थ्री शेड पैलेट है, जो रहेंगी हमारे चिकन कट्वर्क के उपर कॉटन पे, साथ में एंब्रोइडरी रहेंगी पूरे ओवरॉल पीस में, ओवरॉल ये डिजाइनर आर्टिकल में करेंगे आपके काउंट, फर्स्ट की देखिए आप पहले फोटो शूट, ये लेंथ पूरी आएगी फोटो शूट में शॉट दियू है पठम लेंथ आपको दिखा देते हैं, पूरी लेंथ का पीस है, 2050 ही करेगा ये भी कॉस्ट, पैरेट ग्ली शेड है, ये देखिए, ये मोटिव आपका बिलो नेक या साइड ऑफ दानेक आ जाएगा, जैसे भी आ दाइमीटर का कट मिलेगा आपको शॉट का, साथ में आएगी प्लेन बॉटम दाइमीटर की, और इसके साथ रहेगा, सौफ्ट कोटा चेक्स में, एम्ब्रॉइड दूपटा, फोर साइड है स्केलिपिंग, और साथ में जो धाइमीटर की लेंथ है, उसमें दिये हैं मोट हमारे फ्लार्स के जो वर्क हुआ है हमारे शर्ट के उपर वैसा कुछ, तो यह आगा जीए इसमें फॉर्स शेड, सेकंड शेड आ जाएगा, इसमें पिंक, यह देखिए पिंक की लुक, यह है पिंक, सेम आगे हमारा घीरा पे, और यह आजाएगा हमारा पिंक काद soft quota checks में embroidery वाला इसी में एक शेड दो शेड और हैं बट ये शेड बहुत जादा सुन्दर है इसमें थोड़ा सा cut work हो गया है चेंज जादा visibility वाला cut work है यह सेम यही वाला shade आ गया इसमें मैं आपको guys suggest कर देती हूं कि आप इसमें short जैसे मैंने blouse टाइप लाइनिंग ली है वैसे लाइनिंग लीजिए यह स्टेप्स में ब्लाउस बनवा के साथ में क्यूलोट स्वियर कीजिए तो बहुत ही सुन्दर एक आपका डिजाइनर आर्टिकल यह हो जाता है रडी फ्रंट एंड बैक आगे जी सेम वैसे ही आगे हमारे मोटिप्स आगे यह हमारी इसकी बॉट्टम का फैब्रिक डाइमिटर्स और यह आ गया इसका भी दुपट्टा कुछ ऐसा यह दिखिए अब आएगा जी इसमें शेड वाइट मिल्की वाइट है प्योर वाइट नहीं है यह थोड़ा सा आप बोल सकते हो आफ वाइट शेड है इसमें साथ में देखिए कितना सुन्दर शेड प्ले हुआ है पूरा इंग्लिश लुक में यह आर्टिकल है इसमें भी आ गया हमारा कट वक के साथ थ्रेड वक यह आप अच्छे से देख सकते हो जूम करके कैसा है इसका वक और इसके साथ भी रहेगा दुपट्टा एंब्रोइडेट सौफ्ट कोटा चेक्स में कुछ ऐसा यह देखिए इसके दुपट्टा की ओवरॉल लुक कुछ ऐसी आप होते हैं जी य यहां पर कंप्लीट अब फिर से आएंगे हमारे राम टेक्स के अर्टिकल्स टू थाउजन फिफ्टी रूपीज करेंगे वह विकॉस यह आप देखिए पहले की लुक यह भी फाइम मीटर्स का जी अल्टोगेदर कट होएगा यह आएगा जी हमारा हलकी सी स्ट्राइप मे है पूरा आर्टिकल और इसका जो घेरा बना है वो है पूरा पेंट में यह कॉर्णर ऑफ घेरा आएगा यह बेल आएगी आपकी वेस्ट लाइन से यहां पर आपका बनेगा नेक लाइन फिर बाजू पर भी दिये है मोटिफ बोट साइट यह देख लीजी आप और इसका लग पेस का ऐसा आना यह देखिए और इसके साथ आपको मिल रहा है चुनान का दुपट्ता यह देखिए यह ऐए कि स्ट्राइप दुपट्ता है साथ में हूआ है पूरे में ब्रश्पेंट यह है इसके पैनी लुक पूरे दुपट्ता गी और चांव बने और ओरने पे भी इसने बड़ा ही सुन्दर लुक देना है ऐसा लुक आएगा आपके इस ओरनी का इसको आप बाद में पिंक ग्रे किसी भी शेट के साथ इसी ली आप यूज कर सकते हो अपने दुपट्टा को फॉर्स शेट आगया जी सी ग्री यह देखे मैंने बोला था ना पिंक अब आएगा जी ओनियन पिंक के साथ वही सेम आएगी हमारी आर्टिकल की लुक ऐसी ही फाइव मीटर का आगया कट नो नीड ओफ लाइनिंग यह आगया घेरा का मोटिव हमारा वेस्ट लाइन तक और फिर आगया इधर जी हमारा मोटिव हमारे आमस के और इसके ग्रेट ग्रेट यह देखिए जी ग्रेट की लुक है सीम वैसे ही आएगा हमारा घेरा का वर्क आप चेक कर लीजिए घेरा का पेंट है जो सारा वह आ गया यहां पर और यह आएगा हमारा चनौन का दुपट्टा कुछ ऐसा ब्रश मेंट में फिर आएगा जी शेड बढमी के साथ थोड़ा सा टच है हमारा पीच का यह आप देख लीजिए इसकी भी लुक क्या सी आनी है यह से पहला के आपको दुपट्टा साथ में दिखा देती हूं यह दिखे जी इसकी ओवरॉल लोग कुछ ऐसे हैं यह आएगी इसकी लुक है अब फिर से हमारा एक औ और आर्टिकल्स आ रहे हैं जी वह भी है कॉटन बेस पे उनके साथ भी रहेगा बड़ा ही सुन्दर हमारा कोटा चेक्स का दुपट्टा तूथाउजन फिफ्टी करने के कॉस्ट राम टक्स के आर्टिकल्स है पहले का देखे लुक यह फोटो शुट आप समझ लीजिए पे जैसे वर्क है बाजू पे वर्क है और दुपट्टा पे सेम ऐसे ही पैनल में आपको मिलनी है लेस वर्क और यह अब मैं आपको समझाते हूं फाई मिटर्स के जी यह औल टुगैदर कट रहेंगे चेक कर लिजिए पेस्टल ग्रेशेड का अर्टिकल्स है पैनल में ले पैंट की कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली आपको साथ में इसके दी हैं मोटीव हमारी आम्स के लिए एक आपके आम उदर बनेगे किदर यह कफ से मोटीव जाते जाते थ्री कॉटर फुल स्लीव में कवर करेगा और इसके साथ रहेगा जी बड़ा ही अच्छा ब्रश पे यह आएगा जी डिजाइनर आर्टिकल आपका यह देखिए ग्रे आगया जी फर्स्ट शेड इसमें सेकिंड शेड आएगा पीच सेम वैसी ही रहेगी इसकी भी डिस्क्रिप्शन वैसे ही आगया हमारा वर्क बिलो दा नेक पैनल में आगी हमारे लेस वर्क और यह आगया ह हमारा साथ में बाजू का वर्क जो आपको नजर आ रहा होगा थ्री क्वाटर या फुल स्लिव में जो कवर करेगा और इसके साथ भी आएगा ब्रश पेंट का फुल विट्थ हैं लंता सौफ्ट कोटा चक्स का दुपट्टा विद फोर साइट लेस के साथ यह अब आएग वर्क हमारी बाजू के ऊपर और इसका भी है दुपट्टा बड़ा सुन्दर यह दिखिए जी इसके दुपट्टा की लुक फुल विट्थ हैं लेंद का रहेगा इसका भी दुपट्टा कुछ ऐसा अब जी लास्ट पीस आप दिस वीडियो पिंक शेड आएगा हमारे पा यह सिल्वर सिल्वर आपको नजर आ रहा है यह थोड़ी सी वीविंग हो रखी है पूरे दुपट्टक में तो यह आज की वीडियो का था जी लास्ट पीस हर बार ही हमारे कॉंसेप्ट चेंज ही मिलेंगे आपको कभी राम टक्स के या ब्रैंडिड आर्टिकल आएगे तो